जहां पुष्ट पालन समाप्त होता है वहां से लेखांकन प्रारंब होता है और इस प्रक्रिया से जो ज्ञान प्राप्त होता है उस समस्त ज्ञान का उपयोग ब्यावसाई और ब्यावसाई और उससे सम्मंदित प्रतक्ष और प्रतक्ष रूप से समाज को प्राप्त होता ह प्यारे बच्चों बानी जी की कख्छा में डक्टर कोसल की सोर्तिवारी शायक अध्यापक मरवार इंटर कालेज गोरकपूर आप सभी का पुना एक बार स्वागत करते हैं और इस शुक्ति के आलोप में आज हम आपको हम आपके सामने एक नया प्रक्रान लेखांकन चक्र लेकर के उपस्चित हुए हैं जिससे की आप हम तिन पाल्ट में इस वीडियो को बनाने जा रहा है जो आपके सामने द्रिश्य है फर्ष्टा लेखांकन चक्र एकाउंटिंग साइकिल हम आज आपको बताएंगे दूसरा जो बेसिक कांसेप्ट किलियर होना चाहिए बानिज्य के विद्धार्थ्यों के लिए वह है एकाउंटिंग और एकाउंटन सी में डिफ्रेंस अर्थात लेखांकन और लेखाकर में मूल भूत अंतर क्या होता है कि पुष्टपालन की बात हम कर चुके हैं और इस क्रम में लेखांकन चक्र एक जिस प्रकार मनुष्य का जीवन या किसी भी जीव का जीवन जो होता है एक चक्र में हो करके और अपने प्रूरता को प्राप्त करता है पुन्ह उसके बाद चक्र शुरू होता है ठीक उसी प्रकार से जो आप लेखांकन करने चलते हैं तो अभी एक चक्र में पूरा हो करके ही वह पुन्ह उस जगह पर अहुचता है इसके लिए दो बाते आपको ध्यान में रखना होगा जब ये चक्र की बात आएगी तो वो समझ से जुड़ा होता है इसलिए हमारा जब लखांगन की प्रक्रिया प्रारम होती है तो एक पर्टिकुलर ताइम में हम इसको बाधने का प्रयास करते हैं क्योंकि किसे भी ब्योषाय का जीवन जो होता है और अशिमित होता है और इसा नहीं है कि हम आज ब्योषाय प्रारम किये और दस दिन के बाद जो मर्चार साल के बाद हम उसे बंद कर देंगा वह तो एक दिर्गकालिन प्रक्रिया है तो इसलिए किया क्या जाता है कि उसे एक निश्चित समय में बाट लिया जाता है प्रायह जो समय हम लोग बाटते हैं या जो हमारे इसके संबंध में जो कानून हमें शहमती परदान करता है जो बैधानिकता परदान करता है उसके एकार्डिंग हमारा जो वित्य वर्ष होता है वहाँ 1st April to 31st March तक चलता है अर्थात यह टोटल जो 12 मंथ हैं हम इस 12 महीने का एक समाने तौर पर मानक के तौर पर समय बात दिया गया होता है को आज जो कंप्यूटर जुग है उस कंप्यूटर जुग में तो क्या किया गया है कि हर तीन महीने पर अर्थात इसे 12 मंत को भी चार भागों में बांट करके और लेखांकन प्रखिया पूर की जाती है और उसे से परेडाम प्राप्त कर लिए जाते हैं लेकिन प्यारे बच्छों आपको बस इतना जानना है कि आपके लिए जो फाइनेंसियर होगा जो बित्या बर्स होगा जो बच्छों लेखांकन बर्स भी हम खाएंगे उसको क्या खयंगे और रहतों अप्रील से लेखर करके 10只 मार्च तक छलन कए चुकि यह जो हम चक्र की बात कर रहे हैं यह इसी 12 महीने में पुर्ण करता है एक चक्र जिस प्रकार आपकी पिर्थ भी 365 दिन लगाती है सुर्य का एक चक्र पुरा करने में ठीक उसी करव से यह प्रक्रिय भी एक चक्र पुरा करने में 12 महीने लगाया जाता है और उसे 12 महिने के पस्चात हम इनसे रिजल्ट प्राप्त करते हैं, समझ में आ गया होगा, सबसे पहले जो इस्टेप हम उठाते हैं, जो पहला कदम हम उठाते हैं, उसमें हम लेन देंगे, अर्थात ट्रांजेक्शन्स, हम बुक किपिंग के किरिया हम पहले इस्टेप में पुरा करते हैं, और उसमें हम सवदों को पहचानते हैं, पहचानने के बाद उन सवदों को विभिन, जो सहायक बहियां हम आपके सामने, प्रारमिक प्रविष्ट्य की जो विभिन बहियां हैं, रोकर वहिक्रय, वहिक्रय, वापसी, वहिक्रय, वापसी, वहिक्रय, वापस उसके बाद विशिष्टरो जिनामचाлем इनमें हम सबसे फाले उन लेंदेनों जो जिस से समंधित होगा रोकर नगत लेंदेन नगकर बिक्राय करका चुछ अगर क्रेवापसी होती है तो उसे क्रेवापसी में लिखते हैं विक्रेवापसी होती तो इसे विक्रेवापसी में लिखते हैं अगर हमें कहीं से बिल प्राप्त होने वाला है तो क्या पर बिल भही में दिखा जाएगा लिखा जाएगा देना दे बिल है तो बही बिल भही में दिखा जाएगा और इने सब के बावजुद जो चीजे बच जाती हैं उसे हम विशिष्ट रोजनामचा में प्रदर्शित कर जाता है हम उसको रोज़नाम चाल कि ढाल कि यहां जर्नल्स की प्रक्रिया इसी ह्में तो एक जया पर हम आपको बता देना चाहते है हाला कि आप पर यह सामने जो पांठा कुस्तक है उन पार प्रक्राइब यह दो रहेंकिन आप confusion में रहेंगे लेंद जैसे ही उड़से कहा जाता है पहले लीख बाद में रहो तो कापी से बुष्टक से ले यहां जो वाकियों कही जाती है इस के संदरं में इसा पहले हम सबसे पहले जब हम देते हैं तो जब लिएाई है तो उसको लिखते हैं हम प्रणाली के अनुसार या जिस भी आप रोकर प्रणाली का वियों कर सकते हैं आप इस प्रणाली पर हम चर्चा करेंगे आगे आप भारते बही काता प्रणाली जो कहीं से भी दोरा लेखा प्रणाली से बिल्कुल भिन्न नहीं थी वह अभी साइंटिफिक था और या भी तो जिस भी प्रणाली से आप अपना रोजनाम चार्ट जर्नल तयार करते हैं तत्पस्चात उसके बाद हम इनकी सहायता से हम जगे से उठाकर कि दूसरी जगा ले जाने को हम पोस्टिंग करते हैं तो इस लेजर बुक में एक बही है उसमें हम बरगी कृत करते हैं इट मिंस एक नेचर की एक ब्यक्ति से जुड़ा एक देंदार एक लेंदार का खाता एक संपत्ति का खाता हम उसमें अलग-अलग कर करके और उससे संबंदित मर्णों को हम पोस्ट करते हैं यहां तक पोस्ट करने के बाद हम इसका जो सेस निकालते हैं हम जो इसका जर्नल का हम योग करते हैं उसके बाद जब हम खाता बही में लाते हैं बरगी करकी तो प्रतेक खातों का हम सेस निकालते हैं उस सेस की सहायत यहां पर पर्इक्ष्छा स्विश्न आते हैं यहां तक किये गए कारियों को बहुत हद तक तूरोटियों को दूर करने में सहायप होता है। तो हम यहां पर तलपट कर यहां तक की जो गतिवीदी होती है प्यारे बच्चों वह आपके बुक किपिंग की गतिवीदियां क्यां और तक पस्चात लेखांगन का पांचिवे इस्टेफ पर हम पहुंचते हैं और यहां पर हम इन सेस के सहाथा से इस परिख्षा सुची की सहाथा से हम व्यापारी लाभानिखाता और इस्तिफी विवरहत तयार करते हैं और जब यहां तयार हो जाता है उसके बाद हम अगले बर्स में प्रविश्ट करते हैं और यहां यहां ले comedant शुरू हो जाता है पुन्ह अगले बार थात एक चक्र पूरा हो जाता है अब हम अगले बात करते हैं प्यारे बच्छों लेखांकन चक्र के पस्चाहत आपके सामने यह अस्पष्ट कर देना आवस्यक है कि यह किन प्रोसेस किन विध्यों से हो करके गुजरता है और अपनी पूर्था को प्राप्त करता है प्यरे बच्छों हम अकाउंटिंग प्रोसेस की बात कर रहे हैं लेखांकन बेदी क्या है क्या प्रक्रिया है कैसे कैसे हम पहुंचते हैं अपने लक्ष को प्राप्त करते हैं अर्थात हम उस ज्यान को प्राप्त करना चाहते हैं जो उस ब् बुक कीपिंग की करिया संपाधित करते हैं जिसके अंतरगत हिसाब किताब करने का प्रारमबिक आवस्था है वह आपका पुष्टपालन होता है उसके पस्चाथ जो दूति आवस्था है सेकंड इस्टेज है वह है लेखांकन और उसके पस्चाथ जो तीसरा अर्थात लेकिन जब तो कि दोनों पूरुन नहीं होगा वह लेखा शास्त्र का रूप धाराना नहीं करेंगा शास्त्र सब्द जब अपने आप में जुड़ जाता है तो इसके तमाम अब यह कह सकते हैं कि इन्हीं दोनों पर निर्भर है और तब जाकर कि यह एक ज्यान का पुंज बनता है एक ज्यान का भंडार बनता है जिसे हम एकाउंटेंची या लेखा सास्त्र का सकते हैं अब जो भी प्रक्रियां हम इसके बीच में अपनाते हैं उनको हम साथ प्रक्रियाओं में बाते हैं यहां तका करकि यहां लेखांकन अपने पुर्णता को प्राप्त करता है इस प्रक्रियाओं में मैंने आपको यहां पर दिखाने का प्रयास किया है त अंतर असपष्ट कर सकें इस त्रिष्टी कोड से हमने आपके सामने ये साथ वो क्रियाओं को यहाँ पर हमने नोट किया है लेखांकन सूचना की पहचान करना प्रारंभिक लेखा पुस्तकों में उसका उलेख करना खाता भाही तयार करना और परिक्षा सुची या तलपड तयार करने तक का यह सारे जो कार्या आते हैं वह बुक कीपिंग के अंतरगत आता है प्यारे बच्चों उसके पश्चात जब हम इस परिच्छा सुची के आधार पर जब हम अंतिम खाते तयार करते हैं तो यह अंतिम खाते और उप्युटिम का करने की कोशिश करते हैं वह बुश्चेड के अंतरगत आता है तो उसके बाद करते हैं यहाँ पर भी विशलेशन किया जाता है और उसका निर्वचन किया जाता है और तब उसके बाद संबंधित इभागों को संबंधित प्रवंध कियफान को सरकार को समाजिए के वो जो आपके विवसाय में हित रखते हैं उन सभी को सुचनाय देने का कारी के जाता है तब पस्चात आपका यह लेखांकन प्रक्रिया समाप्त होता है और इन सभी को मिला करके हम एकाउंटेंची कहते हैं तो अब आप समझ गए होंगे कि बुक्कीपिंग एकाउंटिंग और लेखा कर्म इस दिये गए तत्थ के अधार पर आप इसे भली भाती परिचित हो गए होंगे अब हम आपको अगला पुस्त पालन के संदर्भ में बताने जा रहे हैं हमने पुस् पुस्त पालन के अंतरगत कौन-कौन सी क्रियाय संपाधित की जाती हैं और तक पस्चाथ उन दोनों को सामोहिक रूप से हम लेखा कर्म की संग्या दे सकते हैं इसे को हम एक फर्मोली के रूप में यहाँ पर प्रसुत किये हैं पुस्त पालन कि एक बार पुनह आपका यहाँ जो पाठ है वह रिवाइज हो जाएगा कि लेखा पुस्त को में नियमानुसार सुद्ध और असपस्ट एवं निशित धंसे जो ब्यवारों को जब आप अंकित करते हैं लिखते हैं तो वह पुस्त पालन की प्रक्रिया होती है उसके बाद लेखांकन के अंदर करते पुस्त पालन प्लस विश्लेशन और निर्वचन के लिए जो हम अंतिन तयार खाते तयार करते हैं वह लेखांकन की प्रक्रिया होती है उसके बाद पुस्त पालन प्लस लेखांकन प्लस लेखांकन सुचनाओ का संचेपी करन विश्लेशन निर्वचन एवं संप्रेशन का जो जो ज्ञान आमें प्राप्त होता है वह लेखा कर्म या एकांक्टन से कहलाता है अब प्यारे बच्चों यह पुस्त पालन या हम अब इसको जो लेखा कर्म लेखांकन यह आपस में जो इनका संबंध है वह आप लोगों को भली भाती समझ में आ गया होगा और अब यह प्रश्ण उठता है कि इनका लाब क्या होता है इसका महत तो क्या है वह सभी बाते ह होगा वह सब चीज़े कामन है मनें आप पर पुस्त पालन के लाब अथा महतु पर हम प्रकास डालेंगे तो सबसे पहले करमचारियों पर नियंद्र प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि क्रय विक्रे की ग्रिया की जाती है लेंदेन होते हैं और यदि वो ततकाल में अगर कहीं रिकाल्ड नहीं किये गए तो आज आपके जो करमचारी है वह कहीं गया है कोई चीज खरीदने अगर उसका रिकाल्ड लेकर के नहीं आया भूल गया तो वह लापरवाही आपके लिए भारी पर सकती है आपका जो लिखांगन बहुत सही सुचना देने में असमर्थ हो जाएगा एक चीज़ तो इसके होता है कि ह्लेक और जब हम लेखांगन प्र stehen अपनाते हैं तो वह जाता है और यहां भी खर्ज करता है देता है लेता है तो यह जो रसी प्राप्त होती है वह लेकर क्याता है और उससे अब्रसाट आड़ जो है मानसिक नियंतरト होता है कि हमारा ये जो भी लेन देन आयुका श्रक्राइब कर रहा है इसलिए उस पर नीयंतरन होता है तो इसका लाब जो होता है वह व्यार्वसाइक मिलता है कुई करमचारि और एक परकार नीयंतरन स्तापित होता है भूल से बचा है वह हम कोई चेज अगर लेंदन करते हैं तो सबसे पहले लिखने के एक प्रक्रिय आता रएता है इव नतार नोवे तो हमने उसरी आज से हम यह लिखसिं नहीm अमें इतना दन में अनुर्म हाँ के लिए कपर बिखाओ या और से जब हम इससे लिखांकन में अंत्विम खाते तयार करते हैं तो हमें संपत्यों की बारे में पता चलता है दाइतों के बारे में पता चलता है कितने लेंदार हैं कितने देंदार हैं और हमारे पास कितने रोकण हैं यह समस्त चीजों का पता चलता है जिससे की वास्तवी किस्थिती का ज्ञान हमें प् सल रहा है तो वह जब भी हम बैंग के पास जाते हैं लिर्ण के लिए तो हमारे लेखा पुष्टपालन को देखता है उसे विश्वास होता है और वह हमें रिंड देने में कोई कोटाहई नहीं बरतता है हमें उपलब्द करा देता है अधात हमें रिंड प्राप्त करने में साज्य का है तो विश्वास एक दूसरे साज्यदार को होता है और यह उसमें बड़ा ही सहाय को होता है क्योंकि सभी चीजें लिखी रहती है वह अभी देख सकता है अब भी देख सकते हैं और दोनों के बीच क्योंकि व्यवसाय जो होता है वह में विश्वास है लुकदान देता है साजीधारों में सहाय刹ता है और कि खर्चों पर नियंत्र म कुअ वह का पता हमें चलता है हम ब्य हता बनाते हैं तो हमें पता चलता है हम नег Turtle करने के बिश्याट। का निर्मान करते हैं उसके बाद अगला है तुलनात्मक अध्यन हमारे पास जब कई साल के डाटा होते हैं तो हम उन जाताओं को एक सात्रा करके पिछली से पिछली पर और हम उसके तुलना कर सकते हैं और तुलना करने के बाद यहरे बच्चे आपको पता है आप यह जान जा तो उसका कितना रिजल्ट कैसे प्राथ हुआ इसके लिए पुष्ट पालन आपको बहुत ही सहता पहुंचाता है काफी उसके लिए इंपर्टेंट है और विवादों का है जब अगर कोई किसी प्रकार का डिस्प्यूट होता है देंदार से लेंदार से या आपस में साजे के बीच और यहां मामला अगर कहीं कोईट में जाता है तो वह जजबी प्रमाण के स्वरूप आपके पुष्ट पालन को साक्ष के रूप में प्रस्तुत करने के लिए मांगता है और उसी के अधार को फैसला देता है तो यह विवादों के हल करने में महत पुर्भून का किया है तो वह अपने बैधानिकता का प्रमान कहीं नहीं दे पाएगा क्योंकि इसे बैध माना गया है तो यह सभी महत पुर्भून बातों को ध्यान में रख करके पुष्ट पालन करना अत्यंतही आवस्या का हो जाता है मुझे उमीद है कि आप सभी लोगों को आज के जिन जिन प्रक्रोनों पर हमने चर्चा किया है वह आपको समझ में आगया होगा और इसी के करम में हम आपको ग्रे कारे देते हैं पहला है प्रारंभिक बहियों के आपको नाम लिखने हैं दूसरा पुष्ट पालन के लाभथवा महत्यकु आपको संचिप्त में लिख लेना है और इसी के साथ आज का यह वीडियो में समाप्त कर रहा हूं बहुत बहुत धन्यवादि